सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सोपर टेकनोलजी लेकिन अभी हम नॉर्मल गूगल अकाउंड के साथ गूगल मीड को यूज कर सकते हैं दोस्तो इसके लेटन में वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ कि आपने गूगल मीड को कैसे यूज करना मोवाइल में और दोस्तो इसके लेटन में एक और वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ कि अगर आप गूगल मीड की मीडियो को स्केजूल करना चाहते हूँ तो कैसे करना है दोस्तो बहुत दिनों से वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट आ रहे थे कि Google Meet की meeting को कैसे record करना है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Google Meet की meeting को कैसे record करना है यह सभी देखने के लिए बने रहे मेरे वीडियो के end तक दोस्तो Google Meet में recording करने के लिए आपको G Suite account के थूँ login करना पड़ेगा अगर आपके पास G Suite account है तो आपने G Suite account के थूँ Google Meet को use करने है सबसे पहले आपने browser को open करने है browser को open करने के बाद यहाँ पर type करने है meet.google.com जैसे आप यहाँ पर meet.google.com टाइप करते हूँ उसके बाद start a meeting पर click करने है start a meeting पर click करने के बाद आपको यहाँ पे Google account के तुरू sign in करने की option आएगी तो आपने अपना G Suite account यहाँ पे डाल देना है और username and password के साथ आपने login करने है दोस्तो जैसी यहाँ पे meeting स्टार्ट होती है उसके बाद आपने join नप पे click करने three dots पे click करने three dots पे click करने के बाद यहाँ पे आपको recording की option शोगी तो उसके लिए क्या गरने उसके लिए आपने new tab खोलने open करने के बाद यहाँ पे type करने admin.google.com enter करने यहाँ से आप director G Suite account में reach कर जाओगे उसके बाद आपने apps पे click करने apps पे click करने के बाद यहाँ पे G Suite की settings ओपन होगी तो आपने G Suite पे click करने after that आपको यहाँ पे google meet show होगा और आपने on for everyone को on रखने अगर off है तो आपने यहाँ से on कर दिने उसके बाद on for everyone पे click करने after that recording पे click करने recording पे click करने के बाद drag करने यहाँ पे recordings की option मिलेगी तो pen पे click करके edit करने after that let people record their meeting enable करने और उसके बाद save कर देने दोस्तों save करने के बाद यहाँ से G Suite अकाउंट को close करने अभी मैं यहाँ से meeting को refresh कर रहा हूँ दोस्तों जैसे refresh करके मैं meeting को join करूँगा और उसके बाद फिर से आपने three dots पे click करने record meeting की option शोह हो रही है तो admin ने यहाँ पे record meeting पे click करने record meeting पे click करने के बाद ask for consent पे accept करने दोस्तों यहाँ पे admin की meeting स्टार्ट हो गी है दोस्तों अगर admin यहाँ से link share करके participant को join करवाता है तो किसी भी participant के पास meeting को record करने की option नहीं आएगी यह option सिर्फ gsuit account के लिए applicable है gsuit team के लिए applicable है और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसी हम stop recording करेंगे stop recording करने के बाद the recording will be saved to google drive का message आएगा तो आपने drive.google.com को open करने उसी account के साथ login करने और यहाँ पे आपको आपकी meeting show होगी जो भी आपने record की है आप यहाँ से इस meeting को play कर सकते हो दोस्तों right top में option आगी है downloading के लिए आप यहाँ पे click करके recording को download भी कर सकते हूँ जैसे यहाँ पे मैं click करके recording download होनी start होगी है उसके बाद आपने Chrome के download section को open करना है download section को open करने के बाद आपको यहाँ पे downloading show होगी दोस्तों अभी यह file आपके PC में save होगी है आप यहाँ से इसे play भी कर सकते हो और अगर आप इसे transfer करना चाहते हो pen drive जा किसी other source में तो आप transfer भी कर सकते हो दोस्तों अगर आपकी google meet जा किसी other education app created query है तो आप मेरी video को comment box में comment के जिए मैं आपके हर comment कर प्राइक रूँगा प्राइक पारिफ और चाहते हो